बच्चों से प्यार और बड़ों का लिहाज ये ना सिर्फ हमारे देश की संस्कृती है बलकि पूरी दुनिया में इसे सही माना जाता है बच्चों और बज़ुर्गों के प्रती संवेधन शील होने की अपेक्षा की जाती है क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और बज़ुर्ग बड़ती उम्र के साथ मानसिक तोर पर संवेधन शील और शाडेरिक रूप से कमजोर हो जाते हैं और ये सच भी है लेकिन एक और सच अच्छाई आजकल इस वर्ग में नजर आती है जो सोचने पर मजबूर करती है क्योंकि ये दोनों ही वर्ग, बच्चे और बुजुर्ग, हाल फिलाल में कुछ बेहत संगीन और जगन्य अपराधों के लिए जिम्मेदार पाए गए हैं इसलिए जरूरी है इस काहवत पर गोर करने की और थोड़ा सतर्क होने की भी बॉट मॉरिंग सुरेखा, उठो, छे बच गया, अरे कितना सोगी यह उठो न, अजय सुनो, मैं जॉबंग से होकर आता हूँ, तुम फ्लश्री जाओ, फिर साथ में चाय पीते हैं, ओक्या, उठ जाना हा करते हैं, चाश्री जाओ, ऐसका रोज़ाँ, अग्या, अग्या, जैसेहा डुमारी उलाविसे शुरे का, शुरे का शरिखा तुम थी नहीं ते? चुरे तेखार हो के फटट फट बहार आजाओ आज मुझे अ जल्दी जाना है, समझी? तुम्हें चाय के साथ साथ नाचतव है दुनारा अचाई बताओ तुम क्या खाना पसंद करोगी? वहाँ चले जाना तटरगे कर गओए यथिल्दी से उठाओ नाश्ता तैयार हो गया है करा अब है क्यों ह्भव तट वह रहाएं? मैं देख्तों. हुँ, वह रहाएं. अन्य? तुम्हे तो यह सब पसंद है, ना? दरसल पसंद तो मुझे भी है, लेकिन इतने साल आर्मी में नोकरी करने के बाद, यह तीखा, तला, चटपटा खाना बिल्कु छूटी गया मेरा. पता है, सुरिखा? आर्मी के शुरुवाती दिनों में तो मुझे कई दिनों तक तुम नहीं, सपने में यह सेव, भेल, वड़ा पाओ, यही सब दिखाई पड़ता था. अब तुम इस बात पर नाराज मत हो जाना है कि तुम मुझे सपने में क्यों नहीं आती थी, है ना? मुट खराब है तुमारा? इतनी गुमसुम सी क्यों लग रही हो? ओ शिट, मैं तो भूली है, तुमको तो रात में बुखार था ना? मैं तुम्हें दवाई दूंगा, फिर क्लिनिक चला जाओंगा, ठीक है? लेकिन एक बात याद रखना तुम, कर से कहीं बाहर नहीं मैं मैं कितना केले सस्वेंट हो, मैं स्वेर, तुम्हें फीवर है और मैं क्लिनिक जा रहा हूँ, तुम्हें इस हाल में छोड कर, बड़ी बैड़ हलो, हम अनिशा, मैंने तुम्हें इसलिए फोन किया है कि आज मैं क्लिनिक नहीं आपाऊंगा, हाँ, सब ठीक है, वो सुरिखा की तब्यद थोड़ी खराब है और तुम तो जानती हो, मैं उसे अकेला नहीं छोड सकता, अचा सुनो, अब मेरे जितने भी पेशेंट्स है न तुम ने डॉक्टर शेटे को रेफर कर देना, थांक्स स्मार्ट मूव, अच्छी चाल चलिए तुमने आज ताहे, आज मुझे हराने का पूरा प्लान मना लिया है वैसे मुझे हराना इतना असान नहीं है, मिसे सूरिखांत महराथ है पढ़ा के कौन दगा रहा है आज तो कोई टिब्विल भी नहीं है हाज तो कोई फेस्टेविल भी नहीं है ह्ऊ इस बड़िस सैविलयांस अंस सेविलाइस लॉट्ट सुरीगा मेरे तो समझ बें नहीं आता है यह लोग इस तरही किसे अपनी शादी का धिन्वरा पिटने के लिए पठागे दगाते रहते हैं यूस पॉलिशन, यह पॉलिशन सुरिखा, हम लोगों की शादी कितनी आइडियल थी ना कोई बैंड बाजा, ना कोई पठागा, ना तें, कोई शोर शराबा नहीं कितनी शान्ती थी ना ना था इन गठाओं को सबक से खाना ही पड़ेगा सर अपने कंपलेट के लिटी? येस, महीं रुकिये, पिछे जाएए आप लोगे जूते बहुत गंदे है, अंदर आने के जरूरत नहीं है, जो बात करनी भाही से करिए सर आपने कंपलेंट की थी, इसके लिए आम लोग आये थे, क्या प्रब्लम है? जब मैने कंपलेंट की थी, यहां से बाराज जा रही थी उसों पठाके फोरे जा रहे थे, बैंट बाजा बज रहा था कितना बजे की बात है? साथ ठीक है, मगामी काई करूशकत नहीं, क्योंकि दस बै तक परमीशन होती है अरे, इस कैसी परमीशन है? जो लोगो को परिशान करने के लिए दी जाती है अरे, कैसे बेवकूफ लोग है? शादी करनी है तो करो, किसने बारा क्या, किसने रोका है? लेकिन लोगों को डिस्टर्ब करना, परिशान करना, उन्हें नहीं सोने देना, पठाके देखाना, बैंट बाजे मेरी बीवी बीमार है, उस सो रही सकती परिशान हो जाती है अब जाकती रहेगी सारी राग आज ही वाद में है, चलो सुरेखा? रात की दमाईयां ले लिए ना? आज़ा अब तुम्हारा हम से सोजाओ, मैं थुड़ी रगे लिए बाहर जाता हूं कुद्ध सरूरी काम ने प्टाना है, बुटनाइट सुरिया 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 देखो ना, कशिदी स्टेमी यादी ज्यादो ओवर तो नहीं ना लग रहे है बाउम लग रहे है ऑब अगर अगर ऐसे सर्दज कर जाओगी ना वहाँ पता चला दूला दूलन को देखने के वजाए कहीं तुमी को देखकर लटो या तो सुरिया मजाक मत करो खीक तर ऐसे बताओ अईका जगा मका नहीं ना लग रहे है अरे नहीं लग रहा है भाई मैं कह रहा हूँ ना एक परसेंट उपर ना एक परसेंट काप एक दम लेटरेंट करनल सूरकान मराथे की वाइफ नमबर वान तैंक्यू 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 सो मच मराथे लेकिन आप आप तयार हो जाओ कहीं आइसा न हो जाए कि लड़की विदा होने के बाद हम वहां पोंचे अरे भाई ऐसा नहीं होगा बस लास्ट के तीन चर पेज बचे हैं खतम करके तयार होने जाता हूँ आप मा सचमुच विदा करके ही उपमार भी जोड़े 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 सुर्या own पने साथ पजय के एसलाम टाइम पर नहीं को हालो हाँ सनाय बेटा कैसी हो तू मैं ठीकू आपीज मामा जी को फोन दीजे ना अभी देती हूँ दिवाकर सनाय का फोन है है बोलो शनाय है मामा जी मैं बहुत दिनों से आई को फोन करने की कोशिश कर रही हूँ कुछ दिन पहले तक तो फोन नहीं उठा रही थी लेकिन अभी उनका फोन बंद आ रहा है अरुट बिटा अपने पापा के नंबर पे कॉल करो सुरेकान तुमारी बात तुमारी मां से क यह खड़ी जरे चकता हमाँ क्या प्रावलम है ठीक तो चल रही है सर चल रही है लेकिन अलाम गलेट टाइम पे बचता है सर ए घड़ी नहीं एंटिक मीस है जब तक चल रही है तब तक ठीक है इसे ने घर पे मत रखिये किसी मुजियम में रखिये शट आप तो इसर हरे जीजाजी कैसे हो मैं यहां काम के सिल्सले में आथा सुचा आप लोगों से सुरेगा से मिलता चलो सिंगापूर से शनाय का पून आया था वो कह रहे थी कि उसकी मा से बात नहीं हो पा रही है थोड़ी टेंशन में थी क्या ना टाख है मा पर ठीका सुरेगा तो अज़ों के पास लिख लेजे साद्री के शुरेखरी आप तो नाराज हो गेड़ के बात कर लेते अगर आप दुनों के पिछ को जगड़ा हुआ हॉआ हो उम्मुटा हो तो मैं सुल्टा देता हो अंदर संह के बात करें ने स्वेच सो शुलेक्द बात कर लीत आम ड biggest सुछ किसे बात करेंगे हैं? मुझे क्लिनिक जाने में देरी हो रही है जल्दी निकलना है जिजे जी बुलाना के बनाई है जाइए अखर क्या चल रहा था सूरे कांथ के दिमाग में क्यों उसने दिवाकर से जूट बोला कि सूरेखा सिंगापोर गई है जबकि वो सुभा शाम उससे बात करता था उसका खयाल रखता था और उसने दिवाकर को अपने घर में क्यों नहीं आने दिया क्या वो कुछ छिपा रहा था या फिर ये सिर्फ रिष्टों के बीच की आपसी दूरियों की वज़े से था मामा जी अगर उनको यह आना होता कम से कम मुझे इंफॉर्म तो करती ऐसे ही उटके सिंगापोर आ जाना क्या असान है क्या अगर मुझे नहीं इंफॉर्म करती तो ठीक है लेकिन आपको तो बताती आप तो वही थे ना मामा जी मुझे ऐसा लग रहे कि आई और बाबा के बीच में जरूर कुछ हुआ है क्या मतलब अदूमार है मतलब अजिए कि मामा जी जब मैं लास्ट टाइम एपन इंडिया में तब आई ने मुझे बताया था कि आई और बाबा के पीछ में बहुत अंदबन चल रही है इन फैक मैं अभी भी जब उनसे फोन में बात करती थी वो बिचारी रोती रहती थी मामा जी मुझे बहुत डर लग रहा है मुझे गजीब सी घबराहट हो रही है आपे काम कीजिए आप प्लीज जा के पुलिस को कंपलेन कीजिए I am sure कि पुलिस नी मेरी आई को रूंडेगी मैं कुछ समझा नहीं आकर आप कहना क्या चाते है एकी सरुब बात यह है कि मेरी बहन सुरेखा मराथ है अपने हजबन के साथ इसी ओरय में रहती है लेकिन उसके पाती के का कहना है कि वह तो Singapore चली गए है अप्नी पीटी के पास जबकि मेरी बांजी चनाय का कहनुए है कि वह तो Singapore आई ही नहीं है अब तक तो सुरेका फोन नहीं था देती लेकिन अब तो उसका फोन भी ओफ आ रहा है इसलिए मैं शनय के कहने पर सुरिका से मिल उसके घर चला गया लेकिन जीजा जी ने मुझे घर में गुसने ही नहीं दिया वैसे तो अच्छे है लेकिन पताने ही उन्होंने ऐसा भी हो क्यों किया हमेशे वो अच्छे से पेशाते है बात करते है पताने है अच्छाना कुने क्या हो गया नाम क्या हूंका सुरियकान्द मराथे तो इस निकल रहा हूं तुम्हारा खाना बना कर फिर्ज में रख दिया है करमा के खा लेना हा और दवाई भी ले लेना ओके है है अच्छान के रहा है तो ट्रॉष्टर सुरियकान्द मराथे है यस ख़िए ह्मे अपका घर चेक करना है इनोंने कम्लेंड की है कि इनकी बहन लापत है क्वाट रभश वाज रुड़े टिप्स मैंने तुम से कहा था ना कि तुमारे बहन से इंगापुर गई है अफिसर, इस अइडियत, इस्पेक्टर यह हम दोनों का ताइम खोटी कर रहा है दिखें दोटर मराथे, हमें कम्प्लेंट आईए, हमें चेक करना ही पड़ेगा ओके, वारंट दिखाएगे वारंट? दोटर बस चेक कर निकल जाएंगे, तसली कर रहा है ओफिसर, गर चेक करने के लिए वारंट की जरूरत पड़ती है और दिस इस दे प्रोसीजर मैं क्लिनिक जा रहा हूं, तब तक आप वारंट ये कराएंगे सर, डॉर्यकान मराथे नह में उसके घर पर गुसने ही नहीं दिया सर्च वरण मांग रहा था, प्रोसीजर बता रहा था, पड़ाई शातिर दिमा का अदमी है सर्, मैं दिवागर जी को लेके कोड जा रहा हूं, वहाँ पर उनकी स्टेट्मेंट पर सर्च वरण बिल जाएगा शाम तक उसके घर की तलाशी हो जाएगा, मैंने एक अपना अदमी उसके घर के बाहर तैनत कर दिया है अब बाद के घर को आज़ा है लो नमस्ते रप्तर साहब नमस्ते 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 अच्छे अच्छे वह वह गाड़ी काई सी खराब हो गया था अच्छे अच्छे में गानिक को दिया तुम्हारे बहन की शादी है नहां साहल कब अगले मैंने आपाएंगे ना हाँ पिलकुल कुछ यह मदद के जरुवत हो तो बताना ठीक क्या वरुना ने रुना नहीं Manisha, पेशिंट्स मुझा ओ के साहँ, अपके वाइप कैसी है परेस अच्छी है था चुप चुप बच्छा रुना नहीं परेसे बीमार कोना है जी में डॉक्तर साब तो फिर इसे बाहर चोड़ कर आईए अरे मैं अपके लिए आई हूँ इसको किसके पाद छोड़ के आऊ यह इस तरीके से रोता रहेगा तो मैं आपका चेक-प कैसे करूँ चुप चुप जाए नहीं रोना नहीं रोना जाएंगे अभी बाहर जाने गर जाएंगे तो फिर आप जाएए जब यह चुप जाए तवाईएगा प्लीज अरे डॉक्तर सब दो गंटे से पहले है क्या आपके बैठी हो घर जाके और दस काम है आना बनाना है बती को डबा देना है आप और इंतजार नहीं कर सकती हूं मैं तो फिर आप जाकर किसे दूसरे डॉक्तर को दिखाईए प्लीज कैसे बात करें हो किसे बोड डाक्तर के पास बिसे जाएंगे अरे मैंड़ oh प्रफ प्रफ रहा है मैं क्या करूँ अच्छ इतनी से बात है ना मैंडम आप आईए मैं चेक अप करता हूं मैं छोड़ूंगे नहीं आपको एक तो लेगाते हो और उपर से से आप लिए एक अपकी कम्प्लैन करूँगी अरे माडम प्लीजयों कर रही प्लीजयों मैं अई प्लीज्वास आई एना एप dif प्लीजय neighborhood नग्त्र मेराधे आपको वारन चाहिए था न忍ता है कियर आओ वारंट, अब आगे की प्रोसीजर तो आपको पताई होगी, आईये, देख लीजे, शिन्ने, सार, अरिका में, कुरा घर चानवारो, देखो, सुरेखा जी कहीं मिलती हैं क्या है, सार, वो कि तर, क्या आज ही बार में है, इतना ठंड के मोसम में भी, एसी का टेम्परेजर इतना काम करके रखा है, घर को शीमला बना के रखा है, सर, जल्दी इधर आईये, क्या होश इंदे, देखिया सर, एक काम करो, राणे सापको फोन कोड़ा, ओक्या सर, क्या होँ सर, क्या होँ सर, क्या होँ? कुछे, आईये, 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 आई यह देखिए सर, कटे हुए सर के हलत दिकर लग रहा है कि बॉड़ी को साथा दीन पहले काटा होगा बॉड़ी पुरी तर ऐसे डिकंपोस हो रही है बाल भी जड़ रहा है इसका धड़क है सर पूरा घर चान बारा है लेकिन कहीं कुछ नहीं मिला अगर के आसपास और गैरेज में देख़्ा में सर, चर्थ तावड़े, यहांदे कुछ देखिए सर, यह देख्या आरी सर, किसी बर भी खून का निशान नहीं है लगता है साफ करके रखा है तावड़े, यह सब फॉरंसिक में भीजो यह आदमी करता क्या है सर, ऐसे तो रिटार्ड मिल्ट्री डॉक्टर है लेकिन फिलाल, एक गवर्मेंट हस्पड़ी में प्रैक्टिस कर रहा है गाड़ी में बिठा उसे पुलिस स्टेशन लेके चलो पुलिस को सुरेखा का कटा हुआ सर फ्रिज में मिला तो क्या सुरेकांत, सुरेखा के कटे हुए सर से बात करता था क्या बات है सुरेका तुमारा बूब में टीक है अच्छी चाल चलीए तुमने आज स्पार्ट मॉफ और क्या सुरेखा की हत्या भी सुरेकांत नहीं की थी देख कर तो ऐसा ही लग रहा था क्योंकि सूरे कांथ ने सूरेखा की मौत के बारे में ना तो घर वालों को बताया था और नहीं पुलिस को सेप तौल दिया है ना अचा एक दरजन संत्रा पैक करो सूर्या आप की पैक कर दो भाई जल्दी कर दो हो मिनिस्टिर का ओडर आया है हुआ है था जा जोज़ थे पसंद आ है ले लो अड़ित पनसे मैं ख़ज़ कि पसंद कुम्हां गए वाव क्या आप गउड़ी ले लूज़ थे भाख ना Лे रिए लेग्या रहे ने Elise खुदी देख लो हाँ अरे भेंडी मेरी फेवरेट सब्सी है भाई याँ बाद वेरी नाइस मिर्ची के टाको जितनी भी डालोगी लेकर तुमसे आर तीखे नहीं हो सकती सच बता हूँ सच बोलता हूँ दुनिया मेरे लिए दो ही चीजन सबसे आदा दीखी है एक मिर्ची और एक मेरी खुबसूरब बीभी सुरिया आप उंची भी बोलते हो थोड़ा उमर कर तो क्यार करो ना आरे भाई आर्मी माला हूँ उमर उमको बोड़ा नहीं कर सकती नेवर वो तो दीखी रहा है आजकल आप ज्यादा ही जवान होते जा रहे हूँ जवान होते नहीं ज़ा रहा हूँ जवान हूँ मैं कभी बोड़ा नहीं हो सकता यूंड़ा नहीं हो सकता I love you 64 साल के आदमी पर अपनी 60 साल की पत्नी को मारने का इल्जाम लगा आखर 38 साल की कामयाब शादी के बाद क्या वाकई कोई आदमी ऐसा कर सकता है और अगर हां तो किन हाल आप में है लॉक्टर मरड़े ऐसी क्याव रॉलम थी आप दोनों की बीच क्या आपने अपनी बीवी का खुन कर दिया सर हमें मिल चुका है बाकि की बॉडी का है डॉक्टर मराठे सर हमें मिल चुका है ओजार भी मिले है इतना साफ है कि खुन आपने किया है इसलिए चुप बैढ़ने दो कुई फाइदा नहीं हो अगर कुबूल करनेंगे तो सजा कम हो सकते हैं डॉक्टर मराठे यह सारा ड्रामा बंग कीजिए और जो सवाल पूछे गए उनके जबाब दीजिए क्यों मारा आपने आपकी वीपी को? मैंने नहीं मारा उसे मैं कैसे मार सकता हूं मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ बहुत प्यार? ससर मुझे लगता है या तो यह दिमागी रूप से बिमार हैं या तो ओर स्माट बनने की कोशिश कर रहा है और दूनों ही आदत में इसका तूटना मुश्किल है मुझे ने लगते हैं कुछ बताएगा इसके लिए हमें वो बाकी की बॉड़ी वरमत करें हूँ सर शुर्यकान बुरा अद्मी नहीं है वो मेरे बहन सुर्यका से बहुत प्यार करता था मुझे नहीं लगता कि वो ऐसे कर सकता है क्या आप इनकी बेटी को सिंगापुर से हम मुंबई बुला सकते हैं? हमें उनका बयान लेना होगा जी मैंने उसे फोन कर दिया है वो आ जाएगे अच्छा ये सुर्यकान तो रिटार्मेंट के बाद कुछ काम कर देते हैं और घर पर इड़ाते हैं? सर अरमी से रिटार्मेंट के बाद वो कुछ दिनों तक घर पर ही थे लेकिन बाद में फिर अपने एक दोस्त के क्लिनिक में प्रैक्टिस करने लगे थे जी सर रिटार्मेंट के बाद में नहीं उन्हें फोर्स किया था कि कोई होस्पिटल जॉइन कर ले बड़ा अच्छी डॉक्टर है मैं यकीन ही नहीं कर पा रहा हूं कि सुर्या कांथ ऐसे सब कुछ कर सकता है बहुत प्यार करता था वो सुर्यका से मैं मिल्टर की दिनों से जानता हूं सर उसे बड़ा शान्त और नॉर्मल सा इंसान है सुर्या जीब दख्वाना क्यों? दिखाऊ ज़से अड़ा इसे लग रहा है कि आपने एक साथ चार चार फ्लेवर के फालू दखाए पेलो खाना कालो आज से आपको यही खाना मिले गा सुनो क्या है मुझे अपनी बीवी से बिलना है मैं इसके बिना नही रह सकता तुम मुझे उसके पास ले चलो सुनौ मुझे उसके बास ले चलो, ना मेरी पा Radio अरे बीवी का तुन Monsieur तुन्हे खुन कर दी या अब इलiancesा मिलगा, loosely создah सुनौ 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 आखिर किस मान सिकता कि व्यक्ति थे सूरे कांथ ऐसा लगता तो था कि वह अपनी पत्नी से बेहत प्यार करते थे या फिर ये भी उनका कोई नाटक था अपने जुर्म पर फर्दा डालने के लिए सर आज करके जवान क्या रोमांस करेंगे जैसी यह लोग थे बहुत अच्छा रिलेशन था उन दोनों का आपस में सुरे का हमेशा मेरे साथ मंदीर आया करती थे लेकिन उसने सुर्या भाव की कभी बुरा ही नहीं की बल्कि उनकी तारीफ ही करती थी सर सुर्या भाव आर्मी वाले हैं सुबर जॉगिंग फिर मार्केट और शाम को सीधे घर पे एकदम पंच्वल और परफेक्ट लाइफ जीने वाला इंसान हाँ थोड़ा गुस्से वाला है पर सुसाइटी में डिसिप्लेन के लिए एक आख ऐसा अदमी भी तो चाहिए अधिक गाड़ी कैसे पार किये सुसाइटी में रहना है तो डिसिप्लिन में रहना होगा गाड़ी ठीक से पार करो वरना भी पुलिस को काल करता हूं अपनी काम से काम रखो आपको मालूम नहीं में कौन हो मैं एक आमी मैन हो और अच्छी तरीके से जानता हूं चेड़ी चीजों को सीधा करना सब्सक्राइब शर्ण शुर्य गंदला में चांगला उलकतो चुड़ी बात पर अजी बात में यह सबके साथ उसको प्रावलेम है किसी ने गलत पार्किंग की तो यह कंपलेड कर देता है किसी ने कचना फेका тश बिस seamless इतना ही नहीं सर को अए फेरे वाला कर घुमे तो ऊसको कहता है कि तेरे बास परमीसिन है जहा चारे बात करते हैं इस्हारी सर वो तो समझ सकते हैं, बगर बच्चे अगर गली में खेले तो भी उसको तकलीब है, बच्चे अपने छट पे जाके खेले तो भी प्रॉब्लम है, बोलता है मुझे तकलीब होता है, मुझे दिश्टब होता है, सर उसके डर्शे बच्चे उने खेलना भी बंद कर दिया वेका में, सर, सूर्यवान के घर पे चट पे जग किया था हाँ, सर, चट पे कॉर्नर पे एक कुछ बॉक्स पड़े थे, लेकिन वो बॉक्स खा ली थे, सर ये सारे बॉक्से जटाओ ताला दूडू सर, टोटोल दोसों नन्यान बेटत्तो कोड़े ठीक है, इसे संदुक में रखो और संदुक फॉरण से क्लाब दिर्जदा सर, बॉड़ी केट दोसों निन्यान में टुकड़े और कटे हुए सर को पकड़कर थीन सो, मुझे लगता है कि बॉड़ी को यहां बेडरूम में प्रिज़र करके रखा था और बेडरूम का एसी का डेपरेजर सोला पे सेट किया था, अगर बॉड़ी टेरेस पे सबस हो चुके हो थी, मतलब बॉड़ी को हाल फिलाल में टेरेस पे शिफ्ट किया गया था कि अपरी तारीफ करते हैं कि दूमें एक बहुत अच्छे इंसान हो लेकिन इसा है नहीं है तूमें एक बहुत ही शातिर क्रिमिनल है जिसने अपनी ही भीवी का बेरेमी से खून किया और तीन सो टुकड़े कर दिया क्यों मारा उसे आपके शूस ठीक तरीके से पॉलिष नहीं है और वर्दी ठीक तरीके से पृरिष नहीं है एक ओफिसर को हमेशा प्रॉपर्ली ट्रेस्ट रहना जाहिए इस पूरी सोसाइटी में आप आप एक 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 जाम्पल सेड़ पढ़ते है तूमें नहीं है लेकिन क्यों क्या मारा उसे त्छ प्रॉपर्री नहीं हो मैं एक क्योंने एक घ्ल्यू कि तु कRIण 실ं़ कि वहों वह नहीं है क्योंकि में तु सकता है उसकी बाड़ी के तुकुडे करके और अपने पास रख़ए क्योंकि तुम उसकी बेना जी नहीं सकते क। चर्ण हमान लेसे न कि वो, मेरे कारीब रहे, क्योंकि मैं ऐसके बना जी नहीं सकता, क्या मतलब क्या है? उसकी बोड़ी के टुकड़े गरके और अपने पास रखे, क्योंकि तुम उसके बना जी नहीं सकते। चलो मान लेते हैं, तुम ने उसे नहीं मारा, लेकिन मौत तो उसकी हुई है, जैसे मरी हो, जैसे साइड सुर्या, यह मेरा घर है घर, आपका आर्मी का कैम्प नहीं है, आप रिटार्मेंट के बार भी आर्मी के बाहर नहीं आ सकते, खुटा, यह सब मुची पर थोप दिया है, गिंती की चार सबसिया, दस दस वर वही पकाओ, वही खाओ, मैं एक आम इंसान हूँ, आम इंसान, बस क्यों, मैंने बहुत कोषिश की, यह सब समालने के, निभाने के, लेकिन अब नहीं, अब नहीं, अब नहीं सुरिया, मैं जा रही हूं सञीख, सञीख मेरी बात तू सुनों, आप यह रह जाओ, और समालो आपकी की, डिसिप्लीन वाली जिंदगी, मैं जा रही हूं शुरेखा, मेरी बात सुनो, प्रीज, तुम जाओ बत सुरिया मुझे जाने ढाख! शुरेखा मुझे जो दौँ मैन में पुर्भर में नही रहे सकता है सुरामुझे जाने जौ तुमने सारी कि सारी अलमारी खळाब परती फिर सलियकानी पड़ीगी रिमिने, यहां? सुर्याँ, पीधिला. नुसे रिणी, दो! मेझे बात्चलों? सुर्याँ... सुर्यका... सुर्यका, सुर्यका, रुतो! मेझे बात्सलों? क्या करियो தु 먹어? सुर्यका, सुर्य... तुम मैझे छोड़ little weit नहीं जा, सुर्यका? अगर उसमें सुषाइड किया तो में पुलिस को इंफोरिका था तो में पूरिका ने आत्माध्या किया है और आपको इंफॉर्म करता तो आप तो उसे में सिच्छी नहीं लेते हैं, है नहीं? ब्योगूफ समझ रखाया मैं, तुमने उसकी बॉड़ी के टुकड़े इसलिए किये, क्योंकि तुम तुम टुकड़े को डिस्पूस करने वाले थे नहीं, नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला था, विर क्यों किया उसके टुकड़े, बोलो! प्लीज, टुम शाउट, मुझे प्रोब्लम होती है बॉड़ी के टुकड़े करने वाली बात तो इसने कबूल कर लिए, लेकिन मर्डर के बारे में अब तक कुछ बताने को तयार नहीं है सर, सूरेखा की पोस्माटम रिपोट बहुत कुछ कह रही है, सूरेखा की मौत अठा तरह को दोपर को तीन से छे बजे के बीच में हुए और सर पर यहां बीच में छोट लगने के वज़े से सूरेखा की मौत हुई है इसका मतलब कि सूर्यकांत ने सूर्यका का सर दीवार से पठका और उसकी मोत हो या फिर ये भी हो सकता है कि सूर्यका ने खुद अपना सर पठक लिया और बाद में सूर्यकांत ने उसकी बॉड़ी के टुकडे कर दिया सर मुझे लगता है कि इसे ने स्पुरेख़ा का कतल किया होगा बाद में इसे ने उसके टुकडेभी किर दे ठैकि बॉड़ी को आसानी से ठीकाने लगा सके । अलेकिन वो टुकडे करने की बात कबूल कर रहा ना? ना मरड़ की बात कबूल ने कर रहा सर आप मुझे उसके साथ 10 मिटे दीजिए दो डंडे पड़ेंगे ना सब कुछ उगल देगा वो भी बता देगा जो उससे नहीं पूछा है नहीं ताउड़े उबाद में कोट में मुकर जाएगा एक्स आर्मी ऑफिसर है उसकी पैरवी करने के लिए वकील भी बढ़ाएगा उसके खिलाफ ठोश सबूत इकठा करने होंगे तब तक उसे कोट में पेश नहीं कर सकते है अलो उके सावन का फोन था सूर्यकांद की बेटी सिंगापुर से वापस आगया थावडे इस सूर्यकांद और सूर्य खाव घर में अकेले रहते थे थे नो ज़रा पता करो इनके घर पे कोई बाई बाई काम करती थी क्या हाप उन्होंने बाई लगाई थी जो बाई मेरे घर पे भी काम करती है शांता नाम है उसका हाँ साप लेकिन कुछ दिनों से में चुट्टी पर हूँ कीते दिनों से काम पर नहीं कई लगबाग आट दिनों स मैं आई थी, तब भी साब मुझे बोले साब, मैं कब से गंटी बजा रही हूँ, लेकिन मेम साब एकी दरवाजा ही नहीं खोल रही दरवाजा नहीं खोल रही, क्योंकि वो सिंगापूर गई में सुर्यखा के आने तक तुम्हारी चुट्टी है, हाँ? वो जब आईगे ते तुम्हें बुला लेंगे लेकिन साब आप घर पे हो ना तो जाडू कटका बरतंग बांडी वो तक करनी पड़ेगी ना? तुम्हारी पगार अभी की कितनी है? साब पांसो में पच्छास रुपया कम क्या तुम्हें पक्का याकिन है कि उस थैले में करवात ही थी? साब मेरा महरत कारपेंटिंग का काम करता है तुम्हें करवत नहीं बैचाने के क्या? मतलब सूरेखा की मौत के बाद या सूर्यकान के हिसाब से उसके सूसाइड के बाद उसने बॉडी काड़ने के लिए ऑजार खरीद गया और अगर बॉडी के टुकड़े घर में मिलें तो जाहिर एक बॉडी कटी भी घर में ही होगी सर तत्तो घर से काफी मातरा में बद्बू भी आती होगी और उसे मिटाने के लिए इसने फिनायल या इसी किसी चीज का काफी मातरा में यूज भी क्या होगा तब अगर ऐसा है तो ज़रा पता करोगा ये औजार और फिनायल सुर्यकान ने कब और कहां से खरीदा को किसे विश्वास करना मुश्किल था कि जो आदमी अपनी पत्नी से इतना प्यार करता था वो खुद उसके शरीर के तीन सो टुकले कैसे कर सकता था कि ये आदमी आपकी दुकान में कुछ सामन लेने के लिए आया था है औरे से ट ये तो वह ही आदम है दो उस दिन मगजमारी कर रहा ह। इससे बड़ी आरी आती है ग्या मुझे पता है आती ह। अरे साब यह सबसे बड़ा साइज है जब तुम्हारा पास नहीं है तो कं यह कि नहीं है जूट क्यों बोलते हो जिस दिन ने आदमी आया था मुझे उस दिन के आपके दुकान के CCDV फूटेज चाहिए मिल जाएंगे सुर्यका ने जिस दुकान से वह आवजार खरी दे थे हमें वहां के CCDV फूटेज मिल गए हमारी एक टीम वह CCDV फूटेज चेक कर रही और सुर इस वह मतलब उसने अठारा को खून किया उनने इसको बॉडी के टुकडे किये और फिर बीस तारिक को फिनाइल से घर साफ किया यह सर सुर्यकान आर्मी का रिटार्ड डॉक्टर है लेकिन तिर भी एक बॉडी के 300 टुकडे करने में उसे कम से कम एक दिन तो लगाई होगा सुर्यकान की बेटी मुम्माई लैंड हो चुकी है, एक गंडे में बुल्य स्टेशन पहुण जाएगे यह दो, जोड़े, पहँड़ें? करें, पहां, मेरे बॉड्य कोर समय लियुक्त आएगे हुआ, शुरेखा, पहले, यहीदु पहले अदे है? मुझे, भै, मेरे पास आजाओ, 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 आजाओ एक पिनटें, पैट्टो, मेरे करीप पास आजा पास अब ठंडी लगेगी है नहीं बाब ऐसा नहीं कर सकते आई और बाबा इक दुस्रे से बहुत प्यार करते थे और सबने देखा है कि वो एक दूसरे की बहुत विक्रगरते थे उन्होंने कबूल किया है कि उन्होंने तुक्ड़े किया है वैसे आपने इनहें कि उन्हों के बीच में कुछ अनबन थी जगड़ों के क्या वजय थी बाबा का आर्मी में होना क्योंकि वो रिटायर तो हो चुके थे लेकिन घर को आर्मी कैम बना के रखा था और एक साल पहले जब मैं सिंगापूर से आई थी तब आई ने मुझे पताय था कि वो नहीं तुम्हारे बाबा कभी नहीं सुधेंगे तैंसे चड़ा तंवल नाइस होनोते है एक सबसी दस-दस बार बनाने को कहते है जब तक उनके टेस्ट ऐसी नहीं बनती तब तक बनाओ बनाओ एक दीन तो मैंने एक सबसी 11 बार बनाई है धर की सबसी खता हो गई है तो आपाने नहीं शनाया आहिए अगर पर आलग बर्ताव करते हैं लोगों की सामने आलग बरताव करते हैं लोग बोलते हैं वा तुर्ण के चान नोरा मिडाला ए उन्हीं क्या मालू मैं क्या फुगत रही हूं शनया मैंने हज़र बार उनको काए तुमसे पैसे ना मांगे फिर भी वो तुमे कौर करते हैं पैसे भांगते हैं जी मुझे अब कीना दिये उनसे तुम्हारे बाबा तुमसे पैसे क्यों लेता था हमने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया अपनी जिम्मेदारी निभाई अब तो अपनी जिम्मेदारी लिभाओं बाबा मैं अची दर जानती हूं कि आप और आई मेरी जिम्मेदारी है लेकिन आपको अची कासी पैंशन आती है आपको पैसो की क्या ज़रत है अपने खर्शे के लिए कि अपने पती के आगे आगे आथ पहलाओ बाओ ये सब कुशिष की आई को समझाने की कि बाबा को छोड़ दे लेकिन आई ने मेरी ये बात नहीं मानी और आई की इसी जितकी विज़े से आई की जान चली गई टावडे ये सूर्यकान संकी और सिर्फरा टाइब का आदिमी है पोस्ट माडम रिपोर्ट के हिसाब से जिस इंटेंसिटी से सूर्यका की सर पे चोट लगी थी कोई इंसान खुद को ऐसी चोट नहीं मार सकते और सूर्यकान के मुताबिक सूर्यका खुद अपना सर दिवार पे पटगरे थी जबकि सूर्यका के सर पे चोट का निशान सिर्फ एक है सर तो फिर यही पॉसिबल है कि सुर्याका ने खुद सुर्याका का सर दीवार पे पढ़का हो या तो किसी भारी चीज से उसके सर पर वार किया हो लेकिन तावड़े हमें दीवार पे कोई भी खून के ट्रेसिस नहीं मिले अगर ऐसा है तो वो चीज जिससे सुर्याका ने सुर्याका के सर पर मारा उसके घर में घयोनीची है रिका में सर सुफयाज खाले के इतरे काड़ो शिन्यक, सर, मैंग्निफाइँ ग्लास देनी? तावड़े इस टौच को फोरेंशिक ने पीज़ू, और उनको बोलो हाइब राइड़ीड़ट बेर पूट डें इसे पहेजानते हो, यह वही टॉर्च है, जो तुमने सुरेखा की सर पे दे मारा था, और इसकी मौटों है, इस पे सुरेखा की खून और तुम्हारे फिंगर पिंट्रिंट्स हैं, शिंदे, तीस अगड़ी अथ्ते रगे हो निया, और यह है वो सारे औजार, जैसे तुमने सुरेखा की बॉड़ी को तुकुड़ों में काठा, उस हार्डवेर शॉप का CCDV फुटेज भी है, जहां से तुमने यह सब खरीदा था, तो अब ऐसा करते हैं, जो कहानी तुमने हमें गोल घुमा के सुना ही, वो हम तुम्हें सीधी सुना देते हैं, और उस दिन दो पैर सुरेखा को मरा हुआ पायरा, फिर तुम घर से बाहर निकले, बाजार से यह सारे औजार खरीद के वापस है, और उसकी बॉड़ी को तुकुड़ों में काठा, और अगले दिन तुमने फिनाईल से पूरे घर को साफ किया, ताकि कोई बद्बू ना है, और जब पुलिस घ पर आई तो तुमने सर्च वरंगा नाटक किया, पुलिस के जाने के बाद, तुमने उन टुकड़ों को घर से निकाल कर चट पर रखा, और उस बक्से को खाली बॉक्से से ढग दिया, क्यों, सही का न मैंने, ऐसे हुआ था ना, बोनो, मैंने उसके टुकड़े किये थे, ल कभी बगड़ हिना जाओ, नहीं ऑफिसर, मैंने उस नहीं मारा, मैं कैसे मारूं गा उसे, मैं तो उसे इतना प्यार करता था, इतना प्यार करते थे, के थीं सौ टुकड़े कर दी है, मैं तुकड़ों को लेकर शेड़ी जाना जाता था, वहाँ पर उसकी समाधी बनाने के मैंने तो इस काम के लिए अपनी क्लिनिक से चुट्टी भी रखी थी और अपनी कार मेकानिक को दी थी मैंना इसी लगाने के लिए लेकिन ये काम तो अधोरा ही रह गया तक ये केस एक ऐसी अन्भुज पहली बना जिसका जवाब मानो पता था पर फिर भी पहली सुलज नहीं रही थी क्योंकि सूरे कान्थ ने अपनी पत्नी की लाश के तीन सो टुकड़े किये ये तो कुबूला लेकिन उसने अपनी पत्नी की हत्या की है इस बात से वो लगातार इंकार करता रहा सुबूतों के आभाव में पुलिस हत्या साबित नहीं कर पाई और सूरे कान्थ मराठे को घटना स्थल पर छेड़ चाड़ सुबूत मिटाने और पुलिस के काम में बाधा डालने के जुर्म में IPC की धारा 204 के तैद सजा सुनाई गई और पुलिस आज भी सुरेखा मराठे मरड़ केस की लाई लड़ रही है आखर सुरे कान्थ की इस हालत की वज़े क्या थी एक आमी आफिसर के तौर पर उनकी डिस्सिप्लिन्ट जिंदगी या फिर कोई मांसिक बिमारी या उनके अतीद का कोई ऐसा हिस्सा था जिसने उन्हें वहशी बना दिया था बंधन इंसान के हित में है लेकिन वो भी एक हद तक वरना बांध कर रखने की मांसिकता भारी पड़ती है क्योंकि आजादी चाहने वाला जब जोर लगाता है तो उसे रोकना मुश्किल होता है इसी विचार के साथ अब मैं आनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में एक और चौका देने वाले केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खाल रखें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल डायल एक शून शून्या सब अकेग को सीख हम सब को जै झाल